Good morning dear students. As you all know that today is our Hindi class. So let's start our new chapter which is chapter number 18. ठीक है? हार की जीत। इस चैप्टर में एक डाकू का हृदय कैसे परिवर्तित होता है, आइए चलिए हम इस बारे में पढ़ते हैं। माँ को अपने बेटे और किसान को अपने लहलहाते खेत देखकर जो आनंद आता है, वही आनंद बाबा भारती को अपना घोड़ा देखकर आता था। भगवत भजन से जो समय बचता, वह घोड़े को अर्पण हो जाता था। वह घोड़ा बहुत सुंदर था, बलवान था, ठीक है? उसके जोड़ का घोड़ा सारे इलाके में न था। बाबा भारती उसे सुल्तान कहकर पुकारते, अपने हाथ से खरहरा करते, खुद दाना खिलाते और देखकर प्रसन्न होते थे। उन्होंने रुपया, माल, असबाब, ज़मीन आदि अपना सब कुछ छोड़ दिया था। यहाँ तक कि उन्हें नगर के जीवन से भी घृणा थी, ठीक है? तो एक बाबा भारती थे, उनका एक सुल्तान नाम का घोड़ा था, ठीक है, जिसे वो अपने हाथों से दाना खिलाते थे, उसको देख देख कर प्रसन्न होते थे और उसको खरहरा करते, मतलब कि उसको कंघी करते थे, ठीक है। उन्होंने अपना रुपया पैसा सब छोड़ दिया था, यहाँ तक कि उन्होंने नगर का जीवन भी छोड़ दिया था और दूर जाके रहने लगे थे। अब गांव से बाहर एक छोटे से मंदिर में रहते और भगवान का भजन करते थे। मैं सुल्तान के बिना नहीं रह सकूँगा, उन्हें ऐसी भ्रांति सी हो गई थी। वे उसकी चाल पर लट्टू थे। कहते, ऐसा चलता है जैसे मोर घटा को देखकर नाच रहा हो। जब तक संध्या समय सुल्तान पर चढ़कर आठ दस मील तक का चक्कर न लगा लेते, उन्हें चैन न आता। खड़क सिंह उस इलाके का प्रसिद्ध डाकू था। लोग उसका नाम सुनकर कांपते थे। हौले हौले सुल्तान की कीर्ति उसके कानों तक भी पहुंची। उसका हृदय उसे देखने के लिए अधीर हो उठा। वह एक दिन दोपहर के समय बाबा भारती के पास पहुंचा और नमस्कार करके बैठ गया। बाबा भारती ने पूछा, खड़क सिंह क्या हाल है? खड़क सिंह ने सिर झुकाकर उत्तर दिया, आपकी दया है। ठीक है, कहो इधर कैसे आ गए? ये किसने पूछा? ये पूछा बाबा भारती ने। सुल्तान की चाह खींच लाई, ये खड़क सिंह ने बोला। विचित्र जानवर है, देखोगे तो प्रसन्न हो जाओगे, बाबा भारती बोलते हैं। फिर खड़क सिंह बोलता है, मैंने भी बड़ी प्रशंसा सुनी है। फिर बाबा भारती बोलते हैं, उसकी चाल तुम्हारा मन मोह लेगी।
खड़क सिंह कहता है, कहते हैं देखने में भी बड़ा सुंदर है। फिर बाबा भारती बोलते हैं, क्या कहना, जो उसे एक बार देख लेता है उसके हृदय पर उसकी छवि अंकित हो जाती है। फिर खड़क सिंह बोलता है, बहुत दिनों से अभिलाषा थी, आज उपस्थित हो सका हूँ। फिर बाबा भारती और खड़क सिंह अस्तबल पहुँचे। बाबा ने घोड़ा दिखाया घमंड से। खड़क सिंह ने घोड़ा देखा आश्चर्य से। उसने सहस्त्रों घोड़े देखे थे, मतलब उसने बहुत से घोड़े देखे थे, परंतु ऐसा बांका घोड़ा उसकी आँखों से कभी ना गुजरा था। ठीक है, सोचने लगा भाग्य की बात है, ऐसा घोड़ा खड़क सिंह के पास होना चाहिए था। इस साधु को ऐसी चीज़ों से क्या लाभ? ये खड़क सिंह ने सोचा कि वो जो घोड़ा था वो खड़क सिंह के पास होना चाहिए था। आखिर ये साधु ऐसी चीज़ को लेके क्या लाभ कमा सकता है। कुछ देर तक आश्चर्य से चुपचाप खड़ा रहा। इसके पश्चात उसके हृदय में हलचल होने लगी। बालकों की सी अधीरता से बोला, परंतु बाबा जी इसकी चाल न देखी तो क्या? ठीक है, वो उस घोड़े की चाल देखना चाहता था। बाबा जी मनुष्य ही थे। अपनी वस्तु की प्रशंसा दूसरे के मुख से सुनने के लिए उनका हृदय अधीर हो गया। ठीक है, जैसे हम सभी को अपनी किसी भी चीज़ से रिलेटेड कोई भी अगर हमारी कोई तारीफ़ करता है तो ये ह्यूमन नेचर है कि आप उसके बारे में और सुनना चाहोगे। ठीक है, तो बाबा भारती भी इंसान ही थे और उनका भी अपने घोड़े की प्रशंसा सुनने का बहुत मन था। घोड़े को खोलकर बाहर ले गए। ठीक है, बाबा भारती घोड़े को खोलकर बाहर ले गए। घोड़ा वायु वेग से उड़ने लगा, मतलब कि हवा की रफ्तार से वो दौड़ने लगा। उसकी चाल देखकर खड़क सिंह के हृदय पर सांप लौट गया। ठीक है, मतलब खड़क सिंह के अंदर ईर्ष्या की भावना उत्पन्न होने लगी कि ये घोड़ा इतना तेज है, इसको मेरे पास होना चाहिए था, तो ये बाबा भारती के पास क्या कर रहा है। वह डाकू था और जो वस्तु से पसंद आ जाए उस पर वह अपना अधिकार समझता था। उसके पास बाहुबल था और आदमी थे। जाते जाते उसने कहा, बाबा जी मैं यह घोड़ा आपके पास न रहने दूंगा। बाबा भारती डर गए। अब उन्हें रात को नींद न आती। सारी रात अस्तबल की रखवाली में कटने लगी। क्षण प्रतिक्षण खड़क सिंह का भय लगा रहता, परंतु कई मास बीत गए और न और वह न आया। यहाँ तक कि बाबा भारती कुछ असावधान से हो गए और इस भय के स्वप्न को मिथ्या समझने लगे। संध्या का समय था। बाबा भारती सुल्तान की पीठ पर सवार होकर घूमने जा रहे थे। उस समय उनकी आंखों में चमक थी, मुख पर प्रसन्नता थी। कभी घोड़े के शरीर को देखते, कभी उसके रंग को, और मन में फूले न समाते थे।
मतलब वो अपने घोड़े की सुंदरता से इतने प्रभावित रहते थे कि उनकी खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं रहता था। सहसा एक ओर से आवाज़ आई, ओ बाबा, इस कंगले की भी सुनती जाना। आवाज़ में करुणा थी। बाबा ने घोड़ा रोक दिया। देखा एक अपाहिज वृक्ष की छाया में पड़ा कराह रहा है। बोले, क्यों, तुम्हें क्या कष्ट है? अपाहिज ने हाथ जोड़कर कहा, बाबा मैं दुखिया हूँ, मुझ पर दया करो। क्षमा वाला यहाँ से तीन मील है, मुझे वहाँ जाना है। घोड़े पर चढ़ा लो, परमात्मा भला करेगा। तो बाबा भारती ने कहा, वहाँ तुम्हारा कौन है? खड़क सिंह ने जवाब दिया, दुर्गादत्त वैद्य का नाम सुना होगा, उनका सौतेला भाई हूँ। बाबा भारती ने घोड़े से उतरकर अपाहिज को घोड़े पर सवार किया और स्वयं उसकी लगाम पकड़कर धीरे धीरे चलने लगे। सहसा उन्हें झटका सा लगा और लगाम हाथ से छूट गई। उनके आश्चर्य का ठिकाना ही नहीं रहा। जब उन्हें, जब उन्होंने देखा कि अपाहिज घोड़े की पीठ पर तन कर बैठा है और घोड़े को दौड़ाए लिए जा रहा है, उनके मुख पर भय, विस्मय और निराशा छा गई। वह अपाहिज डाकू खड़क सिंह ही था, ठीक है? खड़क सिंह ने बाबा भारती को अपाहिज बनकर उनसे छल किया और उस घोड़े पे बैठ के उनको धक्का देकर वो घोड़ा लेके भाग निकला। बाबा भारती कुछ देर तक चुप रहे और इसके पश्चात कुछ निश्चय करके पूरे बल से चिल्लाकर बोले, ठहर ठहर जाओ, ठीक है? खड़क सिंह ने आवाज़ सुनकर घोड़ा रोक लिया और उसकी गर्दन पर प्यार से हाथ फेरते हुए कहा, बाबा जी, यह घोड़ा अब न दूँगा। फिर बाबा भारती बोले, परंतु एक बात सुनते जाओ। खड़क सिंह ठहर गया। बाबा भारती से निकट जाकर उसकी ओर ऐसी आँखों से देखा जैसे बकरा कसाई की ओर देखता है, ठीक है? मतलब बहुत ही उदासी के साथ उसने खड़क सिंह को देखा। किसने? तो बाबा भारती ने। और कहा, यह घोड़ा तुम्हारा हो चुका है, मैं तुमसे इसे वापस करने के लिए न कहूँगा, परंतु खड़क सिंह केवल एक प्रार्थना करता हूँ, उसे अस्वीकार न करना, नहीं तो मेरा दिल टूट जाएगा। खड़क सिंह ने बोला, बाबा जी आज्ञा कीजिए, मैं आपका दास हूँ, केवल यह घोड़ा न दूँगा। अब घोड़े का नाम न लो, मैं तुमसे इसके विषय में कुछ न कहूँगा। मेरी प्रार्थना केवल यह है कि इस घटना को किसी और के सामने प्रकट न करना। खड़क सिंह का मुख आश्चर्य से खुल गया, खुला रह गया। खड़क सिंह ने बहुत सोचा, परंतु कुछ समझ न सका। उसने पूछा, बाबा जी, इसमें आपको क्या डर है? सुनकर बाबा भारती ने उत्तर दिया, लोगों को यदि इस घटना का पता चला तो वे किसी गरीब पर विश्वास न करेंगे। यह कहते कहते उन्होंने सुल्तान की ओर से मुंह मोड़ लिया।
बाबा भारती चले गए, परंतु उनके शब्द खड़क सिंह के कानों में इसी प्रकार गूंज रहे थे। सोचता था, कैसे ऊँचे विचार हैं, कैसे पवित्र भाव हैं। उन्हें इस घोड़े से प्यार था, इसे देखकर उनका मुख फूल की तरह खिल जाता था। कहते थे, इसके बिना मैं रह ना सकूँगा। इसकी रखवाली में वे कई रात सोए नहीं, भजन भक्ति न कर रखवाली करते थे, परंतु आज उनके मुख पर दुख की रेखा तक न दिखाई पड़ती थी। उन्हें केवल यह ख्याल था कि कहीं लोग गरीबों पर विश्वास करना न छोड़ दें। ऐसा मनुष्य मनुष्य नहीं, देवता है। रात के अंधकार में खड़क सिंह बाबा भारती के मंदिर में पहुँचा। खड़क सिंह ने आगे बढ़कर सुल्तान को उसके स्थान पर बाँध दिया और बाहर निकलकर सावधानी से फाटक बंद कर दिया। इस समय उसकी आँखों में नेकी के आँसू थे। रात्रि का तीसरा पहर बीत चुका था। चौथा पहर आरंभ होते ही बाबा भारती ने अपनी कुटिया से बाहर निकलकर ठंडे जल से स्नान किया। उनके पाँव अस्तबल की ओर बढ़े, परंतु फाटक पर पहुंचकर उनको अपनी भूल प्रतीत हुई। घोड़े ने अपने स्वामी के पाँवों की चाप को पहचान लिया और ज़ोर से हिनहिनाया। अब बाबा भारती आश्चर्य और प्रसन्नता से दौड़ते हुए अंदर घुसे और अपने प्यारे घोड़े के गले से लिपटकर इस प्रकार रोने लगे, मानो कोई पिता बहुत दिन के बिछुड़े हुए पुत्र से मिलकर मिलकर रो रहा हो। बार बार उसकी पीठ पर हाथ फेरते, बार बार उसके मुख पर थपकियाँ देते। फिर वे संतो, संतोष से बोले, अब कोई गरीब, अब कोई भी गरीब की सहायता से मुख न मुड़ेगा। ठीक है? तो इस प्रकार हमने पूरी कहानी को पढ़ा। तो आइए चलिए इसके कंक्लूज़न पे हम बात करते हैं कि इस कहानी को पढ़ के आपको क्या समझ में आया। ठीक है? इस कहानी को अगर मैं शॉर्ट में कहूँ तो आप ये समझ सकते हैं कि कभी-कभी ऐसा समय आता है जब आपको नेकी करने के लिए अपनी सबसे प्रिय वस्तु को भी दाव पे लगाना पड़ जाता है। अगर खड़क सिंह और बाबा भारती की ये कहानी पूरे गाँव में पता चल जाती तो लोग गरीबों पे विश्वास कर, नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि वो खड़क सिंह बाबा भारती के घोड़े को अपाहिज बनकर चुराना चाहता था, जिसकी वजह से जितने भी गरीब तबके के लोग हैं या जितने असहाय लोग हैं उनके ऊपर दोबारा कोई विश्वास नहीं करता। बाबा को इस बात का भय था, इसलिए उन्होंने खड़क सिंह से बोला कि देखो ये बात और किसी को नहीं पता चलनी चाहिए, नहीं तो गरीबों पे कोई विश्वास नहीं करेगा। ठीक है, इसलिए हमें जब भी कभी ऐसा हमारे सामने कोई ऐसा सिचुएशन आ जाए कि अपनी कोई एक प्रिय वस्तु खोकर अगर किसी दूसरे का भला हो रहा है तो हमें वो चीज़ ज़रूर करनी चाहिए। ठीक है, और कभी भी ऐसे गलत रास्ते को नहीं चुनना चाहिए जिससे हमारा और दूसरों का नुकसान हो। ठीक है, चलिए हम आगे बढ़ते हैं इस चैप्टर के साथ। ठीक है, अर्पण। अर्पण का मतलब होता है भेंट करना। अंकित अंकित का मतलब होता है चिन्हित करना, ठीक है? मतलब किसी चीज़ पे निशान करना, आप ऐसे समझ सकते हो। घृणा घृणा मतलब होता है नफरत। बाहुबल बाहुबल मीन्स होता है पराक्रम, यानी कि बाहुबल को आप ऐसे भी समझ सकते हो पावर से, ठीक है? न्योछावर न्योछावर मतलब निछावर, मीन्स अपना सब कुछ लुटा देना, ठीक? अभिलाषा अभिलाषा मतलब होता है इच्छा। कीर्ति कीर्ति मतलब होती है यश, ठीक है? मतलब दूसरों पे आपका क्या प्रभाव होता है, ठीक है? खरहरा यानी कि दंत पंक्तियों वाली लोहे की चौकोर कंघी, ठीक है? मतलब ये एक तरीके की कॉम्ब होती है, ठीक है, जो किसकी होती है? आयरन की बनी होती है, ठीक है? मिथ्या मिथ्या मतलब झूठ। अपाहिज मतलब होता है अपंग मतलब विकलांग। करुण मतलब होता है दया। असह्य मतलब होता है जो सहा ना जा सके। मेधा मेधा मतलब होती है बुद्धि और भ्रांति मतलब होता है संदेह, ठीक है, मीन्स डाउट। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ कुछ मुहावरे दिए गए हैं। आँख गड़ाना मतलब एक टक देखना, लट्टू होना मतलब फिदा हो जाना, हृदय पर सांप लौटना मतलब ईर्ष्या करना, ठीक है। चलिए हम आगे अभ्यास पे चलते हैं। बहुविकल्पी प्रश्न, बाबा भारती के घोड़े का क्या नाम था? तो उनके घोड़े का नाम था सुल्तान, ठीक। बाबा भारती से मिलने कौन आया? तो खड़क सिंह मिलने आया। डाकू ने किसका भेष बनाया था? तो वो अपाहिज का बनाया था। घोड़े को कहाँ रखा जाता है? तो वो रखा जाता है, आप सभी जानते हैं, अस्तबल में। पढ़ो, समझो और उत्तर दो। सुल्तान को देखकर बाबा भारती किस प्रकार का आनंद प्राप्त करते थे? तो आप सभी जानते हो कि वो बहुत ही प्रफुल्लित हो जाते थे, ठीक है। इसका पीडीएफ मैं आपको भेज दूंगी। खड़क सिंह ने किस युक्ति से घोड़ा बाबा भारती से लिया? ठीक है, तो उसने क्या किया था? उसने अपाहिज का भेष बनाकर उनको छल करके उस घोड़े को लिया था। बाबा भारती ने खड़क सिंह से क्या प्रार्थना की? बाबा भारती ने यही प्रार्थना की कि देखो खड़क सिंह, ये बात किसी और को नहीं बताना, वरना लोगों का गरीबों से विश्वास उठ जाएगा और उनकी कोई भी हेल्प नहीं करेगा। खड़क सिंह सुल्तान को वापस अस्तबल में क्यों छोड़ाया? क्योंकि उसने बाबा भारती की नेकी को देखा और वो उनसे इतना प्रभावित हुआ कि वो अपनी प्रिय वस्तु को त्याग के दूसरों की भलाई के लिए इतना सोच रहे हैं, तो उससे उसका हृदय परिवर्तन हुआ और उसने वापस अस्तबल में घोड़े को छोड़ दिया। कहानी के अंत में किसकी जीत और किसकी हार हुई? तो आप ये कह सकते हैं कि बाबा भारती की नेकी की जीत हुई और खड़क सिंह का जो मिसअंडरस्टैंडिंग था उसकी हार हुई, ठीक है।
अब यहाँ कुछ डायलॉग्स दिए गए हैं, आपको बताना है किसने किससे कहा, ठीक है? कहते हैं देखने में भी बड़ा सुंदर है, तो ये किसने कहा था? खड़क सिंह ने बाबा भारती से कहा था। ओ बाबा, इस कंगले की भी सुनते जाओ, ये अपाहिज ने बाबा भारती से कहा, यानी कि खड़क सिंह ने बाबा भारती से कहा। यह घोड़ा तुम्हारा हो चुका है, मैं तुमसे इसे वापस नहीं लूँगा, बाबा भारती ने खड़क सिंह से बोला, ठीक है। निम्नलिखित पंक्तियों का अर्थ स्पष्ट कीजिए। वे उसकी चाल पर लट्टू थे, कहते ऐसा चलता है जैसे मोर घटा को देखकर नाच रहा हो। तो बाबा भारती अपने घोड़े के सौंदर्य एवं चाल पर बहुत मतलब निहाल होते थे, ठीक है, मतलब बहुत ही ज़्यादा उस उसके सौंदर्य और चाल से बहुत ही प्रभावित थे, इसलिए वो ऐसे बोलते थे, ठीक है। जो उसे एक बार देख लेता है उसके हृदय पर उसकी छवि अंकित हो जाती है। मतलब बाबा भारती का घोड़ा बहुत सुंदर था, उसकी चाल निराली थी, जो उसे एक बार देखता था उस पर वो मंत्रमुग्ध हो जाता था, ठीक है। वे इस भय के स्वप्न को मिथ्या समझने लगे, ठीक है। डाकू की नज़र घोड़े पर देखकर बाबा भारती डर गए कि कि घोड़ा कहीं डाकू न ले जाए, इसलिए उसकी रक्षा करने लगे। परंतु काफ़ी समय जब वो नहीं आया खड़क सिंह, तो उन्होंने अपने भय को झूठा स्वप्न समझकर असावधान हो गए। आप देख सकते हैं विशेषण विशेष के जोड़े बनाने हैं, ठीक है। फिर इधर निम्नलिखित शब्दों के समान अर्थ वाले शब्द लिखिए। प्रसन्न का होता है खुश, विचित्र का होता है अद्भुत, घृणा का द्वेष, कीर्ति का प्रकाश, घन का बादल, मिथ्या का झूठ, सहस्त्रों मतलब सैकड़ों, निश्चित का होता है निश्चय का होता है प्रतिज्ञा, छवि का होता है परछाई, नेकी का होता है भलाई, ठीक है। निम्नलिखित मुहावरों का वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो लट्टू होना, मुंह मोड़ना, हृदय पर सांप लौटना, हवा से बातें करना, ठीक है। तो ये यहाँ पे कुछ वाक्य प्रयोग यहाँ दिए गए हैं, ठीक है। फिर निम्नलिखित के विपरीतार्थक शब्द लिखिए। विपरीत मतलब उल्टा, ठीक है, मतलब जो विपरीत उल्टे अर्थ को दिखाता है, ठीक है। आनंद मतलब होता है सुख, तो उसका क्या हो जाता है? दुख। कीर्ति का
अपयश।
डाकू का साधु, अधिकार का अनाधिकार, अपाहिज का स्वस्थ, भय का निर्भय, प्रेम का घृणा, प्रसन्नता का अप्रसन्नता, सुंदर का कुरूप, निराशा का आशा। फिर यहाँ दिया है निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक शब्द लिखिए, ठीक है। तो यहाँ जो प्रशंसा के योग्य हो, तो ये क्या है? प्रशंसनीय। जिसमें धैर्य न हो, धैर्यहीन। जिस पर विश्वास किया जा सके, विश्वसनीय। जिसका एक अंग खर, खराब हो, विकलांग। जो सहा ना जा सके, तो वो है असहनीय। निम्नलिखित शब्दों में से जो शब्द बेमेल हो उस पर गोला बनाइए, तो ये आप खुद से बनाएंगे, ठीक है।
यहाँ पे समझिए और इस प्रकार के दो दो शब्द लिखिए, ठीक है? मतलब आप कह सकते हैं तर्पण, एक तरीके से ये राइमिंग वर्ड्स हैं, ठीक है? तो तर्पण, दर्पण, समर्पण, ठीक है? प्रचार, प्रदेश, प्राचीन, फिर तिरस्कार, पुरस्कार, संस्कार, ठीक है? तो इस तरीके से ये नीचे भी दिया गया है, ठीक है? इसमें उचित कारक भरने हैं। तो पहला देखिए, बाबा भारती डैश अपना घोड़ा देखकर बहुत आनंद आता था उनको, तो बाबा भारती को, ठीक है। बाबा तथा खड़क सिंह दोनों अस्तबल में पहुँचे, तो यहाँ पे कौन सा होगा? में। घोड़ा वायु वेग से उड़ने लगा, बाबा ने अपना घमंड, घोड़ा घमंड से दिखाया। इधर देखिए, पढ़ो समझो और लिखो, ठीक है। दृश्य, इसमें अ प्लस दृश्य यानी अदृश्य, ठीक है। ये अ उपसर्ग लगा के आपको शब्द बनाने हैं। फिर यहाँ देख सकते हैं आप, यहाँ प्रत्यय लगा हुआ है, ठीक है। वो ऊपर उपसर्ग था और अब यहाँ पे प्रत्यय हो गया। उपसर्ग जो होते हैं वो किसी भी शब्द के स्टार्टिंग में लगते हैं और जो ये आपके प्रत्यय होते हैं वो शब्द के अंत में लगते हैं और उसके अर्थ को बदल देते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा चैप्टर यहीं ख़त्म होता है। If you have any doubt then ask me.